As a one piece fan, तुमने जब one piece के मांगा चैप्टर 1064 को रीड किया था, उसके बाद वो जो एंड में ड्रैगन और साका का कन्वर्सेशन दिखाया गया था, उसके बाद तुम्हारे दिमाग में आया था कि आखिर ये दोनों एक दूसरे को कैसे जानते हैं। और अगर तुमने मेरा वो चैप्टर वाला वीडियो देखा था तो मैंने वहां पे एक बात कहा था कि अगर ये लोग एक दूसरे को इतने अच्छे से जानते हैं तो फिर भाई कुमा का ये हाल क्यों किया। आज जो हम लोग उस बारे में जानने का कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले यार, जब भी मैं वीडियो में साका का नाम लेता हूँ ना, मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर साका को लेके कंफ्यूज होते हुए नजर आते हैं। Because बहुत सारे लोग पूछते हैं भाई साका मतलब वही जीरो वन वाला ही ना। देखो मैं पूरी तरह से इस वीडियो में क्लियर कर देता हूँ। डॉक्टर वेगापंक ने अपने बॉडी को छह हिस्सों में बांट दिया, जिसमें से जो जीरो वन वाला था, मतलब फर्स्ट वेगापंक जीरो वन वेगापंक, उसको नाम दिया साका। उसके बाद दूसरा वाला है ये लड़की जो कि है लिलिथ। इसके बाद जो है थर्ड आता है वो है एडिसन, फोर्थ है पाइथागोरस, फाइव है एटलस एंड सिक्स है यॉर्क। इनमें से जरा तुम कुछ चीज़ों पे फोकस करना। जो लिलिथ है वो एक फीमेल कैरेक्टर है और बहुत ही गजब की फीमेल कैरेक्टर है, प्लस वो स्मार्ट भी है। इसके बाद जो थर्ड वेगापंक है एडिसन और जो फोर्थ वेगापंक है पाइथागोरस, ये दोनों जो है रोबोट्स हैं। ये हमें आज सुबह वाले स्पॉइलर में जो है कंफर्म किया गया। इसके बाद जो पांचवा वाला जो वेगापंक है जिसका नाम है एटलस, वो जो है ये जो बच्ची वाला जो वेगापंक नहीं दिखाया गया था ये है। अब हाँ 1062 में इसके जो सूट में लिखा हुआ था जीरो सिक्स, जबकि ये एक बहुत बड़ा मिस्टेक है, ट्रांसलेशन मिस्टेक हुआ था। एक्चुअली में ये जो है जीरो फाइव वेगापंक है, इसका नाम एटलस है और इस वजह से बहुत सारे one piece फैन जो है कंफ्यूज हो जाते हैं। और जो जीरो सिक्स जो मेन है, असली जो जीरो सिक्स वाला जो वेगापंक है उसका नाम है यॉर्क, वो भी एक फीमेल कैरेक्टर है, प्लस वो बॉनी की तरह ही भुक्कड़ है एक नंबर की। अब देखो ये जो कैरेक्टर है ये काफी ज्यादा स्मार्ट है। डॉक्टर वेगापंक को हमें ये बताया गया कि उसे ओल्ड मैन कहा गया था आरामाकी के द्वारा, लेकिन जब इंट्रोड्यूस किया गया तो भाई यहाँ पे तो अलग ही सीन चल रहा है। लिलिथ फुल जवान लड़की है, जो एटलस है वो बच्ची है, दो रोबोट्स है और जो सिक्स वाला जो वेगापंक है वो एक नंबर की भुक्कड़ है, लेकिन वो भी फीमेल है। अब यहाँ एक पॉसिबिलिटी ये निकल के आता है तो फिर हो सकता है जो मेन वेगापंक जो अभी के टाइम पे जीरो वन है वो भी फीमेल ही हो, और ऊपर से इसने अपना चेहरा छिपा के रखा है, जिस वजह से बहुत ज़्यादा one piece फैंस के दिमाग में ये आ ही रहा है कि ये फीमेल कैरेक्टर हो सकती है। जिसके बाद मेरे किसी सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट बॉक्स में बोला भाई क्या ये लूफी की माँ तो नहीं है। वैसे देखो हंसना मत, आ, मैं भी एक टाइम के लिए <laughs> सोचा था, because ये वाला जो चीज़ है ना ये एकदम वैसे ही है जैसे सैंक्स रॉक्स डी ज़ेबेक का बेटा है, उस टाइप से ये वाला सीन है। Because possibilities देखो यार, जो साका है अभी तक कोई कंफर्म नहीं है वो मेल है या फिर फीमेल है। जो डॉक्टर वेगापंक था मेन वाला, भाई वो तो ओल्ड मैन था, लेकिन उसके बाद बाकी जितने भी हमें वेगापंक दिखाए गए वो सब यार हमें कोई ओल्ड नहीं दिखाया, और जीरो वन भी ओल्ड नहीं होगा ऐसा लगता है। प्लस अगर मान लो ये फीमेल निकल के आती है तो बहुत ज़्यादा पब्लिक चिल्लाने वाली है कि हो सकता है लूफी की मॉम हो, because dragon और उसका रिश्ता फिर कैसे है, ये लोग एक दूसरे को कैसे जानते हैं, क्या ये लोग बस सिर्फ दोस्त हैं? अब हाँ, one piece में काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस चीज़ है लूफी की मॉम। बहुत ज़्यादा थ्योरीज ये बनती है, मतलब वो एक चूतिया टाइप थ्योरी है सबसे बड़ी बात तो, कि भाई क्रोकोडाइल लूफी की मॉम है, उसको मजाक के तौर पे लिया जाता है, उसको सीरियसली मत लेना। और ये वाला जो है ना, इसको भी सीरियसली मत लेना, ये बस मजाक के तौर पे है, इसे बस तुम कुछ पॉइंट्स की तरह समझ लो कि हाँ ऐसा भी हो सकता है। अब अगर फ्यूचर में होता है तो मान लेना यार, खुशियाँ मनाना, लेकिन फिलहाल के लिए तो मुझे खुद 90% लगता है कि ऐसा नहीं होने वाला। अब देखो ये दोनों जब आपस में कन्वर्सेशन करते हैं 1065 चैप्टर के अंदर, अब देखो पूरी तरह से स्पॉयलर्स नहीं आया है, लेकिन यहाँ पर हमें एक बात तो बताया जाता है कि ये दोनों एक दूसरे को जानते हैं और इन दोनों के बीच में ancientkingdom को लेकर के कन्वर्सेशन होता है, जहां पर हमें ancientkingdom को लेकर बहुत सारी जानकारियां मिलती है। प्लस ये भी मालूम पड़ता है, मतलब इस चैप्टर में कंफर्म कर दिया जाता है, पहले ही ओडा ने फॉरशैडोइंग बहुत दे रखा है यार कि जो प्लूटॉन वगैरह ये सारी चीजें तो यार उस टाइम पे बनाई गई थी, जो कि आज के टाइम पे भी इसका कॉपी बनाया नहीं गया है। तुम सोचो भाई कितना एडवांस होगा उस टाइम का टेक्नोलॉजी, और जो डॉक्टर वेगापंक है उस लेवल की टेक्नोलॉजी को बनाने का कोशिश कर रहा है, लेकिन फिर भी वो ancientkingdom की टेक्नोलॉजी को मैच नहीं कर पाया है। अब देखो यहाँ पर मैं एक और बात बताना चाहूंगा, because बहुत सारे लोगों ने मेरा ये मरीन वाला वीडियो नहीं देखा होगा, जिस वजह से उनको पता नहीं होगा। जो एसएसजी है, मतलब ये जो साइंस वाला ग्रुप है डॉक्टर वेगापंक वाला, ये मरीन के साथ काम करती है, लेकिन मरीन इनका सीनियर नहीं है। जिस तरह से सीपी जीरो है, इनको ऑर्डर देती है वर्ल्ड गवर्नमेंट, I mean ये पांच बुढ़े, और इन्हें ऑर्डर देता है या देती है इमुसामा। इसके अलावा अगर कोई इन्हें ऑर्डर दे सकता है सिर्फ सीपी जीरो को, तो वो है कॉन्ग। लेकिन जरा हम सीपी नाइन वाला वो हादसा याद करते हैं एनिस लॉबी आर्क में, वहां पर जरा तुम याद करो जो सीपी नाइन है वो जो है वाटर सेवन में भी क्या करने गई थी भाई। इतने टाइम से उनको प्लूटॉन के ब्लूप्रिंट्स चाहिए थे, पर वो लोग तो नाकामयाब हो जाते हैं। लेकिन ऐसा क्यों? अब देखो हमें पता है डॉक्टर वेगापंक की टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा एडवांस है, लेकिन क्या वो लोग प्लूटॉन बना सकते हैं, कोई एंशिएंट वेपन को क्रिएट कर सकते हैं? नहीं। अब देखो ईमू सामा ने हाल ही के कुछ चैप्टर्स पहले जो है सैबो पे बहुत तगड़ा वाला हमला किया था, जिसको लेके मेरा मानना है कि वो एंशिएंट वेपन यूरेनस है।
जो सेकंड एंशिएंट वेपन पोसाइडन है वो तो एक मरमेड है, तो उसको तो तुम क्रिएट नहीं कर सकते, वो तो भाई मरमेड के अंदर पैदाइशी आता है। लेकिन एक एंशिएंट वेपन को तुम बना सकते हो, वो है प्लूटॉन। तो हो सकता है यहाँ पर वर्ल्ड गवर्नमेंट ने डॉक्टर वेगापंक को बोला होगा किसी टाइम पे, बिकॉज डॉक्टर वेगापंक चीजों को बनाने का कोशिश करता रहता है और फेल भी होता है। जैसे कि काइडो का डेविल फ्रूट का कॉपी बनाने का ट्राई किया, अब वो आर्टिफिशियल डेविल फ्रूट उसके हिसाब से फेल साबित हुआ। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग बोलेंगे भाई मोमोनोस्के तो बनने में कामयाब हो गया, लेकिन एक बात याद रखना, मोमोनोस्के ड्रैगन बन सकता है, ठीक है, उतना तक सही है। लेकिन हमें एक बात बताया गया है कि मिथिकल जोआन डेविल फ्रूट का खुद का विल होता है, तो हो सकता है यहाँ पर डॉक्टर वेगापंक उन डेविल फ्रूट्स के अंदर विल डालने में, मतलब सोचने की क्षमता डालने में नाकामयाब हो गया होगा। इस वजह से डॉक्टर वेगापंक ने इसको फेलियर कहा। इस वजह से डॉक्टर वेगापंक के हिसाब से ये एक फेल्ड था। साथ ही साथ जैसा कि मैं पहले बोल रहा था, हो सकता है डॉक्टर वेगापंक को जो है वर्ल्ड गवर्नमेंट ने कहा होगा कि आप जो है प्लूटॉन बना के हमें दे, लेकिन डॉक्टर वेगापंक इसको बनाने में नाकामयाब हो गया होगा, जिसके बाद वो सीपी जीरो को भेजी होगी, जाके ब्लूप्रिंट्स वगैरह जुगाड़ करके लाके दो, और वो लोग इसी वजह से इतने टाइम से लगे पड़े थे, पर तुम्हें पता है वो लोग नाकामयाब हो गए। इसका मतलब हो सकता है सिर्फ एक ही एंशिएंट वेपन वर्ल्ड गवर्नमेंट के पास है अभी के टाइम पे, जो कि है यूरेनस। लूफी के पास हम मान लेते हैं दो एंशिएंट वेपन है, बिकॉज फिशमैन आइलैंड भी उसी के अंडर आ रहा है एक तरह से, जिनमें उसके क्रू में है, और फिशमैन आइलैंड को तो प्रोटेक्ट लूफी करेगा। और रहा बात वानो का, तो वानो भी उसी के अंडर है, बिकॉज झंडा दे दिया है, तो हाँ हाईली चांसेस है कि अगर यहाँ कोई जाके उंगली करेगा तो लूफी से उंगली करना होगा और लूफी उसको गाड़ देगा। इसका मतलब समझ रहे हो, लूफी के पास अब दो एंशिएंट वेपन है जिसे वो जरूरत पड़ने पर निकाल सकता है, और उसे वो कब निकालेगा, फाइनल वॉर के टाइम पे। अब यहाँ जो है एक और सवाल उठता है, भाई अगर डॉक्टर वेगापंक वर्ल्ड गवर्नमेंट के लिए इतना ज्यादा फायदेमंद है तो फिर वो क्यों डॉक्टर वेगापंक को मरवाना चाहते हैं? ये सवाल का जवाब मेरे पास भी नहीं, लेकिन कुछ पॉसिबिलिटीज पे मैं बात कर सकता हूँ। फर्स्ट, डॉक्टर वेगापंक जो चीज बनाना चाहता था, मतलब इतने टाइम से वो जिस चीज में काम कर रहा था, मैं साराफिम की बात कर रहा हूँ बिकॉज हम सबको पता है वो काइडो पे एक्सपेरिमेंट कर रहा था, लुनारियन पे एक्सपेरिमेंट कर रहा था, जिसमें से वो लुनारियन वाला तो कामयाब देखने को मिल रहा है और जो काइडो वाला है वो भी लगभग कामयाब ही देखने को मिल रहा है। अब काइडो वाला तो एक्सपेरिमेंट वो तो उसके हाथ से गया, लेकिन जो लुनारियन वाला था उससे उसने साराफिम बना दिए और ये लोग वॉरलॉर्ड्स का रिप्लेसमेंट है। प्लस एक और चीज गौर करना, साराफिम की संख्या कितनी है इस बात का हमें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है, लेकिन मैं एक अंदाजा लगाने का ट्राई करूंगा। डॉक्टर वेगापंक ने बहुत सारे सेराफिम बनाए होंगे। वो कैसे?
देखो एग हेड आइलैंड में एक कुमा वाला सेराफिम है, या कह लो रोबोट है, वही तुम जरा देखने जाओ जो सीपी जीरो हमला करने वाली है, डॉक्टर वेगापंक को मारने आ रही है, उसके पास भी एक सेराफिम है। मतलब यहाँ पर यह है कि भाई दो दो क्लोन है एक तरह से समझो। और यहाँ पर एक बात तो पता चल गया कि तुम जितने चाहे उतने सेराफिम क्रिएट कर सकते हो। तो हो सकता है यहाँ पर अनगिनत मात्रा में डॉक्टर वेगापंक ने सेराफिम बना के वर्ल्ड गवर्नमेंट को दिए होंगे, और इस वजह से अब वर्ल्ड गवर्नमेंट को ऐसा लगने लग गया होगा कि अब जो है टेंशन का बात नहीं है, because warlord का रिप्लेसमेंट हमारे पास है, प्लस मरीन तो हमारे साथ है ये, और ये पांच बुड्ढे भी स्ट्रांग है। ऊपर से जो यूरेनस है, यूरेनस वाला बस एक प्रेडिक्शन है, पॉसिबिलिटी यही है कि यूरेनस ही है वो, और ये भी उन्हीं के पास है। तो अब डॉक्टर वेगापंक को जिंदा रख के क्या फायदा, because doctor Vegapunk बहुत सारे राज जानता है, उसको ancientkingdom के बारे में पता है। वर्ल्ड गवर्नमेंट भी लाइक जब तक फायदा निकालना था निकाल लिया, अब टपका दो इसे, because इसको बहुत सारे राज पता है। क्योंकि जरा तुम सोचो, ancientkingdom का नाम बस बोलने के चलते एक को टपका दिया गया, बस वो नाम बोला भी नहीं था, बोलने वाला था। तो तुम सोचो यार, जिसको ancientkingdom के बारे में इतना कुछ पता है उसको जिंदा कैसे छोड़ सकते हैं, उसको भी टपकाएंगे ही जरूर। खैर देखो, आज के वीडियो में बस इतना ही। अब तुम सब जो है डॉक्टर वेगापंक के बारे में अगर कुछ और पूछना चाहते हो तो पूछ सकते हो मेरे को, और मैं तुम्हारे सवाल का जवाब देने का ट्राई करूंगा। साथ ही साथ यार चैप्टर का वेट करो, चैप्टर के बाद मैं ancientkingdom पे भी बात करूंगा, because मैं वेट कर रहा हूं चैप्टर में क्या चीजें रिवील होंगी। खैर यार वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताओ, वीडियो पसंद आया लाइक मारो, चैनल पर नया आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दो। और हाँ, मेरा थोड़ा तबीयत ठीक नहीं है तो मेरा आवाज़ जो है तुमको अच्छा शायद नहीं सुनाई दे, तो इसके लिए माफ़ करना। और हाँ, इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।